आज हस्बैंड कर रहे थे घर से काम तो हमने सोचा आज शाम की चाय में उनके लिए कुछ स्पेशल बनाया जाए। तो यहाँ हमने ले ली है एक कप मूंग दाल। इसको हमने पीस लिया है। पीसने के बाद हमने इसको गर्म पानी में soak करके रखना है दस मिनट के लिए, दस से पंद्रह मिनट के लिए, क्योंकि हमने इसको पहले भिगोया नहीं था दाल को तो इसलिए अभी हमने इसमें गर्म पानी ऐड करके इसको soak करने रखना है। यहाँ दाल थोड़ी ढीठ सी बन जाएगी, ये मेल्ट होने में टाइम लगाएगी इसकी कंसिस्टेंसी तो आपको ज़्यादा ढीठ बनना है इससे और इसको कंटिन्यू चलाते जाना है, चलाते जाना है और कंटिन्यू चलाने के बाद इसमें कुछ इस तरीके का सा घोल बन जाएगा और हमने इसको 10 से 15 मिनट रख देना है ताकि ये सेट हो जाए। दाल थोड़ा फूलेगी, हमने इसमें गर्म पानी ऐड किया है। तो यहाँ हमने चॉप कर लिया है हरा धनिया, बारीक कटी मिर्च और प्याज। और 10 मिनट के बाद दाल की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से हो गई है। हमने यहाँ ऐड कर दिया है onion, coriander leaves and green chilli. नमक डाला था, उसका मैं कैप्चर नहीं कर पाई, सॉरी। और यहाँ हमने इसके फिर पकौड़े इस तरीके से गरम तेल में डुबकी लगवानी है। इन गरम तेल में डुबकी लगवाने के बाद आप देखेंगे कि इसका गोल्डन ब्राउन कलर हो जाना है। पहले आपने इसको सेकना है सिम फ्लेम पे। जब आपको लगे अंदाज़ा हो जाए ये अंदर से सिक चुके हैं, खाली कलर देना है तो कलर देने के लिए आपको फ्लेम कर देनी है हाई। और आपने इस तरीके से इनको गोल्डन ब्राउन कलर करने तक सेक लेना है और इन्हें निकाल लीजिए और सर्व कीजिए गर्मा गर्म चाय और हरी चटनी के साथ। Thank you.